रहुल गांधी और प्रेंका गांधी वाडरा को आप सभी बखुवी पहचानते हैं। गांधी परिवार के इन दोनों नेताओं में कॉंग्रस को प्रधान मंत्री दिखता है। प्रेंका में तो लोगों को पूर्व पीम, इंद्रा गांधी की छवी दिखती है। लेकिन क्या आप दोनों नेताओं के बीच मौजूद इस लड़के को पहचानते हैं। प्रेंका गांधी ने दिल्ली में उनकी समाधी पर श्रध धांजली दी। लेकिन दोनों के साथ प्रेंका के बेटे रेहान भी दिखाई दिये। लेकिन वाडरा परिवार की तरफ से अब तक फिलहाल कुछ कहा नहीं गया है। हालां कि ये भी सही है कि रेहान को प्रेंका काई बार सारवजनेक मंचों पर लेकर जा चुकी है। कई चुनावी रेलियों में हमने रेहान को कॉंग्रिस पार्टी की समर्थन में खड़े होते हुए देखा है। भारत जोडो यात्रा में भी रेहान देखे गाई थे। लेकिन रेहान के राजनेतिक भविश्य पर अभी कुछ भी नहीं बताया गया है। हाइन तस्वीरों को देखकर तो लगता है कि रेहान को आज नहीं तो कल कॉंग्रिस लॉंच ज़रूर करेगी। रेहान की उम्र 21 साल को पार कर चुकी है और देश में विधायक बनने के लिए 21 तो वहीं सांसत बनने के लिए 25 साल की उम्र होनी चाहिए। रेहान विधायकी के लिए तो पातर हैं हालाकि सांसती के लिए उन्हें चार साल और इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन भविश्य में रहान राजनीती में आते हैं तो उनके सामने गांधी परिवार में ही अनुभवी लोग हैं कॉंग्रेस की लंबे जमे तक अध्यक्ष रही सोनिय गांधी से उनने काफी कुछ सीखने को मिल सकता है इसके बाद पूर्वसांसद रहुल गांधी और कॉंग्रिस महसचेव प्रेंका गांधी भी उन्हें ट्रेन कर सकती हैं लेकिन अंतिम फैसला रहान का ही होगा आपको उता दें कि प्रेंका गांधी और रॉबर्ट वाडरा के दो बच्चे हैं एक बेटा और एक बेटी बेटे का नाम रहान वाडरा है तो बेटी का नाम मिराया है दोनों ही बच्चों को खेल में काफी दिल्चस्पी है अभी दोनों ही बच्चे राजनीती से दूर हैं लेकिन भविश्य में क्या होगा इस पर कुछ भी कहां नहीं जा सकता नमस्कार मैं हुमानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें नमस्कार मैं हुमानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रही है हमारे साथ और देखते रही है जूस 24